रामपुर में राजनीतिक जमीन खो चुके आजम खान को बड़ी राहत मिली है हेट स्पीच मामले में आजम को MP MLA कोट ने बरी कर दिया है बता दें के चुनाव प्रचार के दोरान हेट स्पीच केस में ही उन्हें निचली अदालत ने 3 साल की सजा सुनाई थी जिसके बाद आजम की विधाय की रद कर दी गई थी वहीं मामले की ज्यादा जानकारी देते हुए आजम खान की वकील विनोश शर्मा ने बताया आज नयायले ने हमें दोशमुक्त किया है मामले में अभियोजन पक्ष अपना केस साबित नहीं कर पाया हमने अपील की थी कि हमें जूटा फसाया गया है कोट ने सबूतों को देखते हुए आजम खान को दोशमुक्त कर दिया है अपना केस साबित नहीं कर पाया और हमें जूटा फसाया गया और जोब हमने नीचे फिली लिखी थी हमें जूटा फसाया गया वो हमारी बात माले गये और यह अपील जो है हमारे फेबर में की आकुटल कर दिया है गौर्दलब है कि हिट स्पीस से जुड़ाई ये मामला 2019 लोग सभा चुनाओ के दोरान का है जब आजम खान ने एक चुनावी भाशन के दोरान आपत्ती जनक और भलकाओं टिपडिया की थी इसकी शिकायत बीजेपी नेता और रामपुर सीट से मौजूदा विधायक आक चुनाओ हुआ जिसमें आकाश सक्सेना ने बतोर बीजेपी प्रत्याशी जीत हासिल की और पहली बार रामपुर में कमल खिलाया फिलाल आजम खान के लिए कोच का ये फैसला राहत भरा है हालाकि इस बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बता हुआ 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 है झाल